Hello everyone, मैं mithun singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। कंप्यूटर की वेरी फर्स्ट क्लास है, आशा करता हूं आप लोगों को पसंद आए। पसंद नहीं आए तो नीचे कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दर्ज कराएं कि कहां पे सुधार की गुंजाइश है, और अच्छा लगा हो तो नीचे कमेंट करके पार्ट टू ज़रूर लिख दें, ताकि इसका पार्ट टू जैसे ही पचास कमेंट होंगे मैं इसकी पार्ट टू रिलीज कर दूंगा। वीडियो बनाकर मैंने रेडी रख रखा है, तो नीचे कमेंट करके पार्ट टू लिखिएगा ज़रूर, ताकि पार्ट टू इसका रिलीज किया जा सके। तो चलिए वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ इसकी स्टार्ट करते हैं, इस सीरीज को स्टार्ट करते हैं। Which button in M S Excel is clicked to calculate the sum of a series of numbers. देखिए बात किसकी की जा रही है, एम एस एक्सेल की। पहली बात क्वेश्चन से देखिए कुछ इन्फॉर्मेशन आप निकाल सकते हो। दूसरी बात क्या की जा रही है कि सम ऑफ सीरीज को अगर ऐड किया जाए तो कौन सा फंक्शन को यूज करोगे, ऑटोसम को, फिल को, मर्ज को या इंसर्ट को। सबसे पहले यहाँ से एक इमेज आप देख लो, देख रहे हो आप इमेज, यहाँ से आपको क्या दिख रहा है, आंसर आपको कोने में दिखाई पड़ रहा होगा। चलिए क्लियर होगी सारी बातें, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑटो सम का आप यूज करोगे। एम एस एक्सेल से मैंने पिक्चर से आपको सारी बातें दिखा दी। देखिए सबसे पहली बात है ना, एम एस एक्सेल में क्या-क्या किया जाता है। अगर आपको मार्कशीट तैयार करना है वो आप काम कहाँ पे करोगे, एम एस एक्सेल में काम करोगे। किसी तरह का जनवरी दूध का हिसाब आपको रखना हो या फिर अखबार वाले का हिसाब रखना हो या कोई भी तरह का जहाँ पे जोड़ घटाव गुना भाग की ज़रूरत हो, एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन या फिर डिवीजन, डिवीजन का काम करना हो, आप आओगे एम एस एक्सेल के शरण में। तो राइट आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर ए के साथ आपको जाना था। कोई भी डाउट आपका नहीं होना चाहिए। फाइनेंस रिलेटेड जो भी इशू आते हैं उसे एम एस एक्सेल से सॉल्व किए जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। What does B C C means. इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, जीवन में कभी आप इस क्वेश्चन को नहीं भूल पाओगे। सबसे पहले बी सी सी का मतलब किससे है? बी सी सी का मतलब होता है ईमेल से। किससे होता है? ईमेल से। आपके मोबाइल में देखिए एक जीमेल का जो है आपको एक ऐप दिख रहा होगा। जीमेल को जैसे ही आप ओपन करोगे ना, एक्चुअली वो कंप्यूटर में जब आप ओपन करोगे तो ऐसा इंटरफेस दिखेगा। वहाँ पे क्या-क्या ऑप्शन दिखेगा आपको, टू का ऑप्शन दिखेगा, सीसी का ऑप्शन दिखेगा, बीसीसी का ऑप्शन दिखेगा। टू का मतलब हो गया कि आप जिसे भेजने वाले हो, सपोज कर लो मेरा ईमेल आईडी है your mithun singh at the rate Gmail dot com, आपका भी कुछ होगा तो वहाँ पे आप जो है किसी को डिजायर व्यक्ति को जिसे आप भेजना चाहते हो टू में आप उसका एड्रेस फिल कर देते हो। अब सीसी आपको ऑप्शन दिख रहा है, सीसी का मतलब होता है जब आपको सपोज कर लो कि आप एक कॉर्पोरेट जॉब कर रहे हो, आप चलो स्कूल का एग्जाम लेते हैं, आप ना केवीएस में जॉब कर रहे हो और प्रिंसिपल सर ने कहा कि आप कंप्यूटर टीचर हो, आपको जो है शहर के जो गिने चुने गणमान्य लोग हैं, वीआईपी लोग हैं, उनको ईमेल करके इनविटेशन देना है पंद्रह अगस्त के लिए। तो आप क्या, तो बोलेगा कि मुझे सीसी में ऐड कर लेना, यानी कि प्रिंसिपल सर देखना चाहते हैं कि आपने बीस लोगों को ईमेल किया या नहीं, उनको पता चल जाएगा। सीसी में जिसका भी नाम आप दोगे उनका पता कौन कर लेंगे, आपके प्रिंसिपल। लेकिन ये बात जो है ना उन 20 लोगों को भी पता चल जाएगी जिनको आपने ऐड किया है, उनको पता चल जाएगा कि प्रिंसिपल साहब भी इस पे डॉग वॉच रखे हुए हैं। डॉग वॉच का क्या मतलब होता है नीचे कमेंट करके बताइए। अब देखिए बीसीसी का मतलब क्या होता है? बीसीसी का मतलब होता है blind carbon copy. Option B right answer है, लेकिन इसका मतलब क्या हुआ? अगर प्रिंसिपल साहब का आपने बीसीसी में ऐड किया होता है ईमेल आईडी, तो जो है जो सामने वाले जिन लोगों को आपने वीआईपी लोगों को इन्वाइट किया है उनको पता नहीं चलता। ये फायदा है बीसीसी का। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी के साथ आपको जाना था। आगे बढ़े उससे पहले तीन क्वेश्चन पूछ लेता हूं फटाफट, इसका आंसर नीचे कीजिएगा। अगले वीडियो में आपका नाम सबसे पहले लिया जाएगा, सबसे पहले स्क्रीनशॉट दिखाई जाएगी। सबसे पहले देख लीजिए, पहला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। करोड़पति स्टाइल में नहीं बोल पाया हूं मैं, sorry for that. W W W यानी कि तीन डब्ल्यू का फुल फॉर्म क्या होता है, नीचे कमेंट करके बताइए। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, आपको बताना है दो इनपुट और दो आउटपुट डिवाइस के नाम, इनपुट और आउटपुट डिवाइस के नाम। तीसरा क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, H T T P, H T T P और एच टी टी पी एस में कौन सबसे अच्छा है, दोनों में से कौन सिक्योर माना जाता है जिसे आपको यूज़ करना चाहिए। वेबसाइट अगर एच टी टी पी से स्टार्ट हो रहा है उसे विजिट करना चाहिए या H T T P S से स्टार्ट हो रहा है उसे विजिट करना चाहिए। नीचे कमेंट करके आप आंसर दीजिए, आपका नाम अगले वीडियो में स्क्रीनशॉट के साथ दिखाया जाएगा। चलिए फिलहाल हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। उससे पहले आपको एक सूचना दे दूं, 99 में आप previous year question paper acquire कर सकते हो, 49 में KVS PRT के 20 मॉडल सेट आप ले सकते हो। तीसरी बात, 399 में आप मेरे हैंड रिटन नोट्स ले सकते हो ताकि आप केवीएस एग्जाम में बेहतर कर पाओ। ये तो बातें हो गई, जिनको ज़रूरत होगी वो ले सकते हैं। सेल्फ स्टडी कर रहे हैं अच्छी बात है, नोट्स भी आप परचेज कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Who invented the world wide web, यानी कि देखिए एक क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को फ्री में मिल गया। वर्ल्ड वाइड वेब यानी कि डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म हो गया यहाँ पे। इसे किसने खोजा था? सबसे पहले इस महान इंसान की जो है इमेज देख लो, जिसके कारण मैं आपसे बात कर पा रहा हूँ, आपसे जो है आपके सामने वीडियो रख पा रहा हूँ और आप वीडियो देख पा रहे हो। इंटरनेट नहीं होता तो ये काम हो ही नहीं पाता। तो सबसे पहले इनकी फ़ोटो देख लीजिए और इनको thank you बोल दीजिए। और यहाँ से कुछ important, very very important full form भी देख रहे होंगे, पेन पेपर पे नोट डाउन कर कर जाइए, काम में आएगा आपका। तो फिलहाल मैं आपको बता दूं, वर्ल्ड वाइड वेब जो है ना, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा टिम बर्नर्स ली। फोटो तो आपने देख ही ली थी, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। What is the full form of internet? बहुत ही आसान क्वेश्चन, लेकिन बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड, क्योंकि ऑप्शन इतने कॉम्प्लिकेटेड हैं कि आप बिल्कुल गलत आंसर की ओर बढ़ोगे ही। देखिए इंटरनेट का पूरा नाम क्या है ये बताना है आपको। इंटरनेट का पूरा नाम है, अगर आप ऑप्शन ए के साथ जा रहे थे तो एब्सोल्यूट करेक्ट थे आप।
I mean incorrect थे, गलत थे आप, ये तो होगा नहीं। इंटरनेट नेटवर्क भी नहीं होगा, ये भी गलत हो गया आपका। ऑप्शन डी के साथ यानी कि इंटरनेशनल नेटवर्क के साथ जाते, तीनों ऑप्शन आपका क्या था, इनकरेक्ट, इनकरेक्ट, इनकरेक्ट। तो करेक्ट कौन था भैया जी? Option number C, interconnected network इसका राइट आंसर है। पेन पेपर पे नोट डाउन कर लीजिए या अपने दिमाग में से जो है फीड कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की ओर। आपको बताना है कि जो हर कंप्यूटर होता है ना, each computer on a network is recognised by a unique. देखिए कोई कंप्यूटर यूनिक है, इसे आप कैसे जानोगे? तो सबसे पहले देख लीजिए, बात हो रही है कंप्यूटर की, बात हो रही है यूनिकनेस की। तो देखिए यहाँ से आप ना सबसे पहले मैं एक एग्जांपल देता हूँ। सपोज कर लो कि ये आपका लैपटॉप है, ये मेरा लैपटॉप है और ये एक बगल वाले कैफ़े का लैपटॉप है। तीनों लैपटॉप है, तीनों एक ही कंपनी के द्वारा ली गई है। <clears throat> Sorry, तीनों एक ही कंपनी के द्वारा लिया गया है, तीनों का मॉडल भी सेम है। अब देखिए, अब आप बोलोगे डाउट वाली बात, तीनों एक ही कंपनी का है, एक ही मॉडल से, एक ही मॉडल के कंप्यूटर है, लेकिन डिफ्रेंशिएट कैसे करोगे कि ये मेरा कंप्यूटर, ये आपका कम-, ये आपका कंप्यूटर, ये मेरा, या ये कैफ़े वाले का? तो देखिए सिंपल सा तरीका है, आईपी एड्रेस से आप पता कर पाओगे। जब आप खरीदते हो तो आईपी एड्रेस के माध्यम से जो है कंप्यूटरों को डिफ्रेंशिएट किया जाता है। सपोज कर लो कि किसी ने ना किसी को धमकी दे दी और उसने आपके, आपका नाम लिख दिया, मैंने ही चलो किसी को धमकी दे दी और आपका नाम इस्तेमाल कर लिया, रवि, प्रिया, नेहा, किसी का नाम मैंने यहाँ पे ले लिया। तो पुलिस जाकर क्या रवि, प्रिया, नेहा को पकड़ेगी क्या? नहीं, पुलिस उन्हें नहीं पकड़ेगी। पुलिस आएगी मेरे दरवाजे पे और मुझे बोलेगी चलो भैया तुम्हारा टाइम हो गया। तो पुलिस ये सब चीज़ें कैसे जो है पता कर पाती है? सीधा सा रीज़न है, पुलिस आईपी एड्रेस ट्रेस करती है कि ये आईपी एड्रेस किस के नाम पे रजिस्टर्ड है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? आईपी एड्रेस, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ए के साथ आपको जाना था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। While typing in M S Word, M S Word में अगर आप टाइप कर रहे हो, देखिए आगे बढ़ते हैं और लिखते लिखते कोई रेड लाइन जो है इंडिकेट हो जाए। कैसे रेड लाइन इंडिकेट होता है? सबसे पहले एक एग्जांपल देख लीजिए, फोटो देख लीजिए आप, दिख गई आपको फोटो ना। अब देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा। जब भी रेड लाइन आपको दिखे, जब भी रेड लाइन दिखे तो स्पेलिंग और ग्रामिक ग्रामेटिकल मिस्टेक नहीं होता है, ग्रामेटिकल मिस्टेक भी नहीं होता है। दोनों ऑप्शन आपका इनकरेक्ट हो गया। राइट आंसर क्या हो गया? Option number A. Spelling mistake हो गई, जैसे कि आपने पेन का spelling P double E N लिख दिया तो रॉन्ग हो जाएगा, वहाँ पे वो रेड लाइन ऐसे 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 हो जाएगा। अभी मैंने फोटो भी आपको दिखाई थी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. Spelling mistake को कौन इंडिकेट करेगा? Red line. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which of the following is not related to web search. देखिए वेब सर्च का क्या मतलब होता है, आप गूगल पे जाते हो, सपोज कर लो अभी सारे लोग केवीएस के वेबसाइट पे जा रहे हैं, केवीएस के वेबसाइट को आप जो है गूगल के माध्यम से सर्च करते हो, तो ये क्या है? सर्च इंजन है। तो वेब सर्च के मामले में गूगल तो पास हो गया, बिंग भी पास हो गया। याहू बहुत पहले ज़माने की बात थी, याहू पे लोग बहुत सर्च करते थे और याहू नंबर वन कंपनी हुआ करती थी। As of now, right now Yahoo की अब जो है बहुत कम रीच रह गई है, लोग याहू को नहीं गूगल को जो है, गूगल में ज़्यादा फंक्शन आ गए, ज़्यादा सर्विसेज अपडेट ज़्यादा आ गया है, जिसके कारण गूगल को लोग इस्तेमाल करते हैं। लेकिन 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 ये देखो फेसबुक, फेसबुक कोई वेब सर्च नहीं है, ये एक वेबसाइट है, सोशल मीडिया वेबसाइट, जहाँ पे सोशल नेटवर्किंग पे के माध्यम से जो है आप अपने पोस्ट करते हो, अपने रिलेटिव को फ़ोटो दिखाते हो, आपने कोई नई गाड़ी ले ली तो है ना, फोर व्हीलर खरीद लिया तो पड़ोसियों को जलाते हो, साथ साथ में फोटो डालकर रिश्तेदारों को भी जलाते हो। तो ये काम फेसबुक करता है, लेकिन सर्च इंजन का काम तीनों करेगा। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन पूछा गया था नॉट, तो नॉट आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, which of the following is best suited for the preparing the result of a class of a student. यानी कि क्लास के स्टूडेंट का रिजल्ट तैयार करना है आपको। तो सबसे देखिए क्वेश्चन को बड़े ध्यान से पढ़िएगा। देखिए यहाँ पे पूछा गया है सबसे अच्छा बेस्ट सूटेड कौन सा होगा। आपको मैं बता दूं, अगर आप एम एस पावर पॉइंट में भी बनाओगे ना तो आप बिल्कुल जो है मार्कशीट तैयार कर सकते हो, ये भी सही है, एम एस वर्ड भी सही है, एम एस ऑफिस भी, एक्चुअली एम एस ऑफिस के अंदर ही सारा आ गया। लेकिन एम एस एक्सेल में ना सबसे अच्छा जो है मार्कशीट बनेगा। मैंने आपको पहले भी बताया था, एक बार फिर से आप जो है फोटो देख लो, यहाँ से फोटो दिख रही है ना आपको। तो एम एस एक्सेल जो है सबसे अच्छा प्रिपेयर करता है क्या, मार्कशीट। डी के साथ आपको आगे बढ़ना था। हम लोग आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। शॉर्टकट की जो होती है ना यूनिवर्सल हेल्प के लिए, देखिए बात की जा रही है यूनिवर्सल हेल्प के लिए, तो कौन सा की अगर आप दबा देते हो फंक्शन की, ऐसे मैं बता दूं ट्वेल्व फंक्शन की टोटल होती है एफ वन से लेकर के एफ ट्वेल्व तक। तो फंक्शन की जो हो रही है ना, तो कौन सा फंक्शन की अगर आप दबाओगे तो यूनिवर्सल हेल्प आपको मिलेगी, F one, F five, F nine या एफ ट्वेल्व। तो देखिए एफ वन अगर आप दबा देते हो तो आपको यूनिवर्सल हेल्प मिलेगी। यहाँ से फोटो देख लो आप, फोटो दिख रही है ना आपको। ये एफ वन दबाने के बाद ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। फिलहाल तो नौ क्वेश्चन हो गए, आखिरी क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अमेजॉन फोटो दिख रही है अमेजॉन के लोगों की, फ्लिपकार्ट की फोटो भी आपको दिख रही होगी और अलीबाबा के लोगों की भी आपको फोटो दिख रही होगी। अब देखिए ये बताना है कि ये कौन कंपनीज हैं, कैसी कंपनीज है, किस तरह के ये जो है एग्जाम्पल सेट कर रही है कंपनियां। क्या ये सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट है, बैंकिंग वेबसाइट है, ई कॉमर्स वेबसाइट है या प्रोडक्ट रिव्यू वेबसाइट है। तो देखिए सबसे पहली बात, प्रोडक्ट रिव्यू का आपको तो मतलब पता ही है। सपोज कर लो कि कोई प्रोडक्ट है, कोई टीवी, फ्रिज या फिर मोबाइल हो गया, तो लोग रिव्यू देते हैं कि ये मोबाइल अच्छा नहीं है, ये मोबाइल की बैटरी ख़राब है, ये लैपटॉप जो है बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, या फिर ये ईयरफोन ख़राब है। तो ये हो गया रिव्यू वेबसाइट। अब देखिए सोशल नेटवर्किंग, फेसबुक, इवन आप यूट्यूब का भी इस्तेमाल कर रहे हो, ये एक सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट है। बैंकिंग वेबसाइट जैसे एच डी एफ सी हो गया, आई सी आई सी आई हो गया, या एक्सिस बैंक हो गया, एस बी आई बैंक हो गया, तो ये बैंकिंग वेबसाइट है। राइट आंसर आपका होगा ई कॉमर्स वेबसाइट। देखिए फ्लिपकार्ट, अमेजॉन और अलीबाबा, अलीबाबा चाइना की कंपनी है। ये तीनों से आप ना चाहो तो चाय, चाहो तो आप पेन, बैग, मोबाइल, मोटरसाइकिल भी आजकल, I mean bike भी जो है आजकल आप जो है यूज़ कर सकते हो, बेड के गद्दे कुछ भी आप खरीद सकते हो इन वेबसाइट के माध्यम से। ये इनका यूज़ करके आप कुछ भी खरीद सकते हो, चाय, हॉर्लिक्स, व्हाटएवर, कोई भी ग्रोसरी हो, इवन आजकल तो वेजिटेबल भी आपको यहाँ पे और मेडिसिन भी देखने को मिलता है। तो ये सारे वेबसाइट का एग्जाम्पल क्या है, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ेंगे उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, एक बार जय हिंद कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दें। अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है तो जय हिंद लिखकर आप जो है एक बार हौसला अफजाई जरूर करें मेरा। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आखिरी में 99 में आप जो है प्रीवियस ईयर पेपर एक्वायर कर सकते हो। 399 में आपको मेरे हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे और आखिरी में 49 में अगर आपको पीआरटी का सिर्फ मॉडल सेट चाहिए तो 20 मॉडल सेट आपको मिल जाएगा। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your mithun singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I mithun Singh. जाते जाते बता देता हूँ, बी सी सी में किसी को ऐड कर लेना ताकि उसे पता चल पाए कि आपने मेल किया है और मुझे पता भी नहीं चलेगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।